नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राकेश और आप देख रहे हैं go to online. तो आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपका account India post payment bank में है तो कैसे आप mis call alert के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हो और कैसे आप mis call देकर अपना balance jaan sakte ho और कैसे आप mis call देकर के mini statement jaan sakte ho। तो video शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो video के नीचे आपको लाल रंग में सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उसको दबा करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लें ताकि ऐसी जानकारी आपको भविष्य में मिलती रहें। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि mis call alert के लिए आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करना है। तो India post payment bank में mis call alert के लिए रजिस्ट्रेशन करना काफ़ी आसान है, क्योंकि बाकी बैंकों में हमें एसएमएस करना होता है और इस बैंक में हम mis call देकर ही रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं mis call alert के लिए। तो mis call alert के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, तो मैं आपको एक नंबर यहाँ पर प्रोवाइड करा रहा हूँ। नंबर है eight four two four zero five four double nine four. इस नंबर पर आपको उसी मोबाइल नंबर से कॉल करना है जो मोबाइल नंबर आपका India post payment bank के account में लिंक है। mis call देते ही आपके पास मैसेज आ जाएगा और आपका जो account है वो mis call alert के लिए रजिस्टर्ड हो जाएगा। अब बात आती है mis call के थ्रू balance कैसे जानना है। तो उसके लिए एक अलग नंबर है, उस पर आपको mis call देना है और mis call देते ही आपका जो balance है वो आपको मैसेज के थ्रू मिल जाएगा। तो वो नंबर है eight four two four zero four six double five six. इस नंबर पर आपको रजिस्ट्रेशन करने के बाद में mis call करना है, यानी आपको कॉल ही करना है और दो तीन रिंग जाने के बाद में आपका जो कॉल है वो ऑटोमेटिक डिस्कनेक्ट हो जाएगा और आपको मैसेज के थ्रू आपका balance जो है मिल जाएगा। अब बात आती है कि mini statement कैसे आप पता करेंगे। तो mini statement में आपको लास्ट के पांच ट्रांजैक्शन देखने को मिल जाएंगे। तो उसके लिए आपको एक अलग से नंबर है, इस पर आपको mis call करना है और mis call करते ही आपके लास्ट के पांच ट्रांजैक्शन आपको मैसेज के थ्रू मिल जाएंगे। तो वो नंबर है eight four two four zero two six double eight six. इस पर आपको mis call करना है। mis call क्या आपको कॉल ही करना है, कॉल ऑटोमेटिक डिस्कनेक्ट हो जाएगी और मैसेज में आपको पांच लास्ट के ट्रांजैक्शन देखने को मिल जाएंगे। तो इस तरह आप India post payment bank में अपना mis call alert के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हो और mis call के थ्रू अपना balance jaan sakte ho, mini statement jaan sakte ho। तो अगर जानकारी आपको अच्छी लगी तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि ऐसी जानकारी आपको भविष्य में मिलती रहें। तो फिर मिलता हूँ किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।